जय हिंद साथियों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि एसएससी जीडी का जो फॉर्म फिल किया गया था तो साथ ही उसकी एग्ज़ाम डेट आ गई है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताना चाहूँगा कि वो एग्ज़ाम कब तक होगा और साथ ही ये हम देखेंगे एसएससी की वेबसाइट से, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की जो वेबसाइट है साथी, वहीं पर जाकर हम देखेंगे। तो उससे पहले साथी आपके लिए एक मोटिवेशनल कि कहते हैं ना, रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, न थक कर बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो साथ ही आप सभी के लिए एक सुनहरा अवसर आ रहा है एसएससी जीडी के रूप में। तो साथ ही इसे हाथ से मत जाने देना, फुल प्रयास करिए, फुल तैयारी करिए। और चलिए यहाँ पर सर्च करते हैं एसएससी, एसएससी जीडी लिख कर देखते हैं साथी, जीडी ये लिख गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं साथी, ये H T T P S S S C ये खुलकर आ गया है साथी, इसी पर क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये एसएससी की वेबसाइट है, यहाँ पर लिखा हुआ है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, यहाँ पर महात्मा गांधी जी की फ़ोटो है, यही सरकारी वेबसाइट है एसएससी की। अब यहाँ पर आपको कहाँ से पता चलेगा कि कब एग्ज़ाम है, तो साथ ही आप देख रहे होंगे ये सात सितंबर को न्यूज़ आई है और यहाँ पर लिखा है schedule of examination for the month of November and December. साथ ही इसी पर अपना जो एसएससी जीडी वाला है वहीं पर, यहीं पर मिलेगा एग्ज़ाम शेड्यूल, तो इसी पर क्लिक करते हैं साथी और ये डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड हो जाए, ये मैं डाउनलोड कर देता हूँ इसको। और ये यहाँ पर देखिए खुलकर आ गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नवंबर दिसंबर में अपना एग्ज़ाम होना है उनका है। तो यहाँ पर आप ये चौथे नंबर पर देखिए, constable GD in central arm police force यानी C A P F S, N I A, S S F, G D, Assam rifles. तो ये जो अपना फॉर्म फिल किया गया था वही वाला है। साथ ही ये सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होना है आपका, और सोलह ये नवंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक चलेगा साथी, यानी एक महीने चलेगा। तो आप सभी अपनी तैयारी को और धार दे दीजिए, क्योंकि अपने पास साठ दिन से ज़्यादा का समय नहीं है। तो साठ दिन बाद आपका एसएससी जीडी का एग्ज़ाम होगा। मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, भरपूर प्रयास कीजिए और अपने परिवार Exam India War को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। यहाँ पर सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाती है। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।